नमस्कार, suryanagari unique law classes के यूट्यूब चैनल पे मैं आपका हार्दिक स्वागत <clears throat> अभिनंदन करती हूँ। बात करें हम लोग स्पेशल मेन क्लासेस की, क्या है ये स्पेशल मेन क्लासेस और क्यों इसकी ज़रूरत पड़ी? हुआ क्या बेटा कि कहीं ऐसे स्टूडेंट्स आते हैं जिनके पास कहीं बार प्री निकला हुआ है, मेन में रह जाते या कई बार इंटरव्यू से वापस आ जाते, तो उनको लगता है कि हम प्री में अपना टाइम वेस्ट ना करके हम सीधा मेन की प्रिपरेशन करें। और वैसे मैं भी हमेशा कहती हूँ मेन की तैयारी करोगे तो प्री खुद ही निकल जाएगा, प्री की तैयारी से प्री नहीं निकलता। लेकिन वो प्री मेन डिफरेंट है, वो होता फाउंडेशन कोर्स के साथ प्री मेन। ये स्पेशल प्री मेन का है। इसका मीनिंग क्या हुआ इसमें हुआ, जैसे एग्जाम्पल मान लीजिए हम लोग crpc पढ़ रहे हैं एग्जाम्पल पॉइंट ऑफ व्यू से, तो इस crpc के अंदर हम हमारे पास कितने सेक्शन है, 484 सेक्शन है, राइट। अब 484 तो मेन के क्वेश्चंस नहीं बनेंगे, और कई बार बहुत ज़्यादा पढ़ने से, सारा पढ़ने की वजह से क्या होता है, जो अच्छी चीज़ें वो हाथ से चली जाती है। तो ये मेन का जो है, क्योंकि ये सिर्फ उन्हीं बच्चों के लिए काम का है जिन्होंने पहले कहीं बार crpc पढ़ रखी है, जिन्होंने पहले कहीं बार crpc को पूरा कर रखा है, ये सिर्फ उन्हीं बच्चों के लिए काम आएगा, राइट। तो यहाँ पे क्या होगा, जैसे मंडे को क्लास होगी, ट्यूसडे को क्लास होगी, वेडनेसडे को टेस्ट। इसका मतलब मंडे और ट्यूसडे को आपको main exam point of view से पढ़ाया जाएगा। मेन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से पढ़ाना पढ़ाने के साथ साथ ही हम जो है उसमें उसमें की पॉइंट्स भी लिखाएंगे कि कैसे आपको करना है। इवन तो हम आपको ये लिखाएंगे कि कैसे आपको उसको लिखना है, आपका प्रेजेंटेशन कैसे होना चाहिए, और प्रेजेंटेशन के अलावा सबसे जो पहली बात है उसको याद कैसे करना है। कई बार क्वेश्चन आता है सामने कि मैम रट्टाफिकेशन होना चाहिए या कंसेप्ट होने चाहिए या उसमें केस लॉज लिखने चाहिए। तो हर स्टेट का अपना अलग अलग है। आप जिस स्टेट पे जाते हो आप देखेंगे किसी में सिर्फ कंक्लूजन पूछा जाता है, किसी में केस लॉज भी पूछा जाता है, किसी में टू the point पूछा जाता है। तो जिस स्टेट को आप ज्वाइन करेंगे उसकी आंसर राइटिंग उस स्टेट के अकॉर्डिंग की जाएगी, और जो कंटेंट आपको लिखने हैं, कैसे लिखने हैं, वो आपको इसमें बताया जाएगा। जैसे एग्जाम्पल मान लीजिएगा आज हम पढ़ाई कर रहे हैं, पढ़ाई कर रहे हैं और हमारे पास पढ़ते पढ़ते आया सेक्शन नंबर 41। तो सेक्शन 41 crpc मेन का एग्जाम है, राइट। अब देखिए इसके अंदर दो सबसेक्शन दिए गए हैं, सबसेक्शन 1 एंड सबसेक्शन 2, राइट। अब सबसेक्शन 1 में भी बहुत सारे क्लोज दिए गए हैं। अब इसको कैसे याद करना है और कैसे लिखना है, उसी के लिए आप मेन बैच ज्वाइन कीजिए। कहते हैं ना, अधिक जानकारी के लिए क्लास ज्वाइन कीजिए। तो ये इस बैच में बताया जाएगा। तो ये जो वीडियो है वो सिर्फ ये बताने के लिए है कि किस तरह से यहाँ पर मेन के बैचेज में पढ़ाया जाएगा, क्योंकि कई सारे बच्चों का ये रहता है कि कैसे पढ़ाया जाएगा, कैसे पढ़ाया जाएगा, इसमें किस चीज़ को फोकस करेंगे, कैसे रहेगा, ठीक है। तो ये हो गया आपका दो, देन हुआ आपका तीसरे दिन आपका टेस्ट। अब आपका सवाल आता है कि मैम मैं घर बैठ के पढ़ूंगी तो ये टेस्ट पेपर चेक कैसे होगा? बिल्कुल सही सवाल है आपका कि टेस्ट पेपर चेक कैसे होगा। आप पूरा टेस्ट पेपर करेंगे, आपके पास जो पीडीएफ फाइल आएगी वो उस हिसाब से आएगी कि उसी का प्रिंट आउट निकाल के आप कर सकते हैं या अपने घर पे रजिस्टर बना के भी कर सकते हैं। जब आपने ये किया तो क्या होगा, एक पीडीएफ फाइल बना के हमारे पास भेजोगे, यहाँ पर वो पूरी पीडीएफ फाइल चेक होगी। चेक होने के बाद उसका कंक्लूजन, हर क्वेश्चन के साथ उसका नरेशन लिखा हुआ होगा।
कि क्या गलती की, क्या नहीं करनी, क्या इसमें लिखना था, क्या इंप्रूवमेंट कर सकते हैं, ऐसे कर करके आपको पूरा मिलेगा। क्योंकि अब तक हम सिर्फ मेन लिख के दे देते और बच्चा वापस मैसेज करता हम बताते। इस बार हमने थोड़ा एक्स्ट्रा एक्स्ट्रा किया कि बच्चे को मैसेज करने की जरूरत ही नहीं, उसको पहले से सब कुछ मिल जाएगा, सब कुछ उसी के अंदर रहेगा, ताकि वो आराम से उसको समझ पाएगा और नेक्स्ट अपने आप को इम्प्रूव करेगा। क्योंकि हम कहते हैं कि जब यहाँ आपके पाँच में से पाँच आएंगे, तीन में से तीन आएंगे, छः में से छः आएंगे, तभी तो वहाँ जाके चार में से दो आएंगे, ढाई आएंगे, क्योंकि वो पूरे मार्क्स तो देते नहीं है। बहुत ही रेयरर होता है जहाँ पूरे मार्क्स मिलते हैं। तो हमेशा रहता है कि कोचिंग में आपके नंबर पूरे में से पूरा आने चाहिए। आप देखिएगा कहीं ऐसे आईएएस जो सेलेक्ट होकर उनके वीडियोस देखिएगा, वो हमेशा एक बात कहते हैं कि मेन के लिए सबसे बेस्ट है वो है प्रैक्टिस। आप बार बार टेस्ट दीजिए, जितने ज़्यादा टेस्ट देंगे उतना ज़्यादा आपको फ़ायदा होगा। और यहाँ पे फ़ायदा क्या है, टेस्ट भी है और क्लास भी है, उसमें क्या ऐड करना है, क्या नई चीज़ें जोड़नी है। जैसे एविडेंस तो फिक्स है, अब उस एविडेंस एक्ट के साथ तो कुछ नया लेना पड़ेगा, टीपी फिक्स है, उसमें क्या नया ऐड करना है, बहुत सारा ऐड करना है, थोड़ा सा ऐड करना, वो इसमें साथ साथ होगा, क्योंकि आपको किसी बुक से नहीं पढ़ना है, वो यहीं ऐड करा दिया जाएगा कि सेक्शन में बेटा ये भी लिखो, इसको ये डॉक्ट्रिन भी बोलते हैं, इसमें ये केस लॉज भी है, वो सब कुछ हम ही लिखाएंगे। तो आपके फायदा क्या फ़ायदा हो जाएगा कि वही उसी बैरक में सब कुछ आपका कंप्लीट हो जाएगा, आपको एक्स्ट्रा किसी तीसरे चौथे पांचवें की बुक पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, क्योंकि वो सारी बुक में जितनी भी चीज़ें हैं जो आपको वहाँ देनी है वो सब कुछ वहीं की वहीं मिल जाएगी। प्लस एक पैराग्राफ है, उस पैराग्राफ को कैसे पॉइंट में डिवाइड करना है, कैसे उस पॉइंट के अकॉर्डिंग आप उसको करेंगे, क्या प्रेजेंटेशन है, प्रेजेंटेशन में क्या डायग्राम बना सकते हैं या नहीं बना सकते हैं, ये सब की सब चीज़ें इसके साथ साथ चलेगी। तो ये हमारी मेन की है। अब आता है कि उसके बाद कि क्या इसमें डेमो होगा। चलिए आज मैं एक बात बताती हूँ, डेमो हो गया ना, बताया ना कैसे पढ़ाएंगे हम। यहाँ पर डेमो का मतलब होता है कि आप रजिस्ट्रेशन करवाइए, रजिस्ट्रेशन फीस 500 दीजिए, उसमें फ़ायदा कि आप थ्री डेज बैठिए क्लास में, if you comfortable then you continue, नहीं तो वहीं रोक दीजिए। अन्यथा क्या होगा, मैं पहले ही दिन आपसे फीस ले लूँगी, सॉरी बेटा आप बिलीव हैं तो आप ज्वाइन कीजिए, अन्यथा मत कीजिए, क्योंकि हम तो अच्छा पढ़ाते हैं, यूट्यूब पे हमने आपको दिखाया है वगैरह वगैरह, ये वो इतने सिलेक्शन हुए आज तक, हमारे हमारे एक बैच में छः सौ बच्चे बैठते हैं, एक साल में हम लोग छः हज़ार बच्चों को पढ़ाते हैं, छः साल में हमारे पास साठ हज़ार बच्चे पढ़े हैं और छः सौ बच्चे निकले हैं, वन परसेंट रिजल्ट निकला है और उसमें आप जा रहे हो, और यहाँ पर साढ़े तीन सौ बच्चों में से पचास निकल गए, ये हम बता रहे हैं क्योंकि हम इतनी मेहनत कर रहे हैं। तो ये जस्ट ये होता है कि रजिस्ट्रेशन फीस आप थ्री डेज बैठिए, मैं पहले दिन फीस नहीं ले रही हूँ, इसका रीज़न यही है ताकि तीन दिन में आपको रहेगा कि हाँ मुझे ज्वाइन करना है या नहीं करना है। बाकी आप मैम कैसा पढ़ाते हो वो सब तो यूट्यूब पे देखा ही आपने। वो थ्री डेज इसलिए होता है कि भैया हम ले रहे हैं यहाँ पे ऑनलाइन क्लास, आपके पास बेटर कनेक्टिविटी है या नहीं, आपके पास नेट प्रॉब्लम तो नहीं आ रही, वॉइस में प्रॉब्लम तो नहीं आ रही, प्रॉपर वे में सुनाई तो दे रहा है। ये थ्री डेज इसलिए बिठाते हैं, इसलिए हम फाइव हंड्रेड लेते हैं, ये रिफंडेबल नहीं होते हैं, क्योंकि जब रिफंड ही करना होता तो फाइव हंड्रेड लेते ही क्यों। लेकिन क्लास में जब आपको आना है, रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा और फॉर्म भरने के बाद आपको फी देनी पड़ेगी, क्योंकि रजिस्ट्रेशन फी आपको सबमिट है। हम उस रजिस्ट्रेशन फी में आपको थ्री डेज का टाइम देते हैं कि आपको फर्दर फी सबमिट करने के लिए आपके पास तीन दिन है, ताकि उस तीन दिन में डिसाइड कि आपको ज्वाइन करना है या नहीं करना है। तो इस रजिस्ट्रेशन फीस को एक बड़ा बवाल मचा हुआ है, डेमो के कौन पैसे लेता है। बिल्कुल सही, यूट्यूब पे डेढ़ सौ से ज़्यादा वीडियो है, पूरा फ्री है।
कभी रजिस्ट्रेशन नहीं कराया। आप में से 50% बच्चे जो हमारे यूट्यूब के सब्सक्राइबर हैं उसमें दिखाते हैं कि 50% बच्चे वो लोग वीडियो देखते हैं जिन्होंने सब्सक्राइब ही नहीं कर रखा है। देख तो रहे ना, क्या हमने कहा पहले सब्सक्राइब करो फिर ही देखो? हम तो सब्सक्राइब के लिए भी नहीं कहते हैं कि करो या नहीं करो, देख तो रहे हो ना आप। तो क्लास में आप आओगे, आप एक अनजान है, आप स्ट्रेंजर हैं हमारे लिए, मैं तो जान पहचान की हो गई ना, यूट्यूब पर रोज देखते हो। तो क्लास के लिए तो रजिस्ट्रेशन कराना होगा और रजिस्ट्रेशन फी देनी होगी। और जिस बच्चे को कोचिंग करना होता है, क्योंकि आपको क्या लगता है स्टूडेंट नहीं है मेरे पास, है पढ़ रहे हैं, तो जिनको करना होता है उसको कभी भी रजिस्ट्रेशन फीस से तकलीफ नहीं है। तकलीफ उस बच्चे को होती है जिसको करना नहीं है। डेमो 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 लेते हुए उन्होंने अपनी ज़िंदगी के 2 साल, 3 साल, 4 साल, 5 साल बर्बाद कर चुके हैं एक 500 रुपये के लिए। वाई कितने डेमो लोगे, अब समय आ गया, निकल जाओ ना। और सबसे अच्छी बात, आपके पास एक ऐसा टीचर मिला आपको जो एटलीस्ट आपके पीछे पीछे भागता है, आपको एक एक चीज़ करवाता है। आप पूछिए, ऐसे कई स्टूडेंट है हमारे पास जो भूल जाते हैं पेपर देना, मैं फ़ोन करती हूँ भाई तेरा पेपर कहाँ है, नोट्स देना भूल जाते हैं, भाई तेरा नोट्स कहाँ है। आई नोट्स की बात, यहाँ पे एक और चीज़, दिल्ली बेसिस पे आप नोट्स बनाएंगे। आज मैम ने पढ़ाया, आज का आज नोट्स बनाना है, आज के आज पीडीएफ भेजनी है आपको, ताकि मैम चेक करेगी उसमें क्या करेक्शन करना है, उससे क्या फायदा हुआ। आज का आज पढ़ा, आज के आज नोट्स बनाए, जो आपको डाउट लगे आपने सेम डे मैम को मैसेज कर दिया, दूसरे दिन क्लास शुरू होने से पहले आपके डाउट क्लियर। अन्यथा महीने भर बाद नोट्स बनाओगे, तब तक सब्जेक्ट चेंज, सब्जेक्ट चेंज आपकी क्वारी कभी आएगी नहीं। कोई बच्चा कहता नोट्स दे दो, मार्केट में इतने नोट्स पड़े बेटा, समझ में आए तो समझ के देख लो। और मेरे नोट्स तभी काम आएंगे ना जब मुझसे पढ़ा हुआ होगा, अन्यथा उसमें क्या लिखा आपको पता ही नहीं चलेगा। तो यहाँ पर नोट्स बनाना सीखा क्या क्या बेटा, जैसे RJS है, DJS है, MPJS है, ठीक है, upjs है, यूकेजेएस है, सारे स्टेट की हमने अलग अलग फीस रखी है। अलग अलग क्यों रखी है, एक साथ लोगे तो बहुत महंगा पड़ जाएगा, अलग अलग रहेगा। और ये जो पेपर आएगा वेडनेसडे को, ये जिस स्टेट का आप चुनोगे ना उस स्टेट का पैटर्न होगा उसमें, उस स्टेट का पैटर्न कि कैसे होगा, प्रॉब्लम बेस्ड क्वेश्चन वाला पैटर्न है, प्रॉब्लम बेस्ड डायरेक्ट क्वेश्चन वाला पैटर्न है तो डायरेक्ट वाला, तो इसमें जो भी आपका पैटर्न होगा वो उसी स्टेट से होगा जिस स्टेट को आप चुनेंगे, और हर स्टेट का अलग फीस है। अब आपका अगला आएगा कमेंट, मैम फीस तो बता दो, मैम आपने फीस तो बताई नहीं। अब इतने सारे स्टेट की फीस में यहाँ बताना पॉसिबल नहीं है। आपको जो स्टेट चुनना है उसकी फीस के लिए आप कॉल कीजिए double nine five zero five seven double four six zero, इस नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं, इस नंबर पे व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं फीस जानने के लिए। आपके पास एक पैम्पलेट आएगा, उसमें पूरा शेड्यूल लिखा होगा, बाकायदा उसमें फीस लिखी होगी। आपको पसंद आएगा तो then further you call registration form, registration form आप लेंगे और देन उसको फिल करेंगे। जैसे ही करेंगे आगे का प्रोसेस आपको दे दिया जाएगा। मान लीजिए अभी हमारा नया बैच स्टार्ट हो रहा है, एग्जाम्पल ट्वेंटी फर्स्ट जुलाई को, और ये वीडियो आप देखते हो आज से एक महीने बाद, एक महीने बाद, क्योंकि आज हमने 19 जुलाई को इसको बनाया है, 19 जुलाई को बनाया है, 21 को स्टार्ट होगा। आप एक महीने बाद देखते हैं, 15 दिन बाद देखते हैं, तो हमेशा याद रखना जिस दिन आप जुड़ेंगे उसी दिन से आपका बैच स्टार्ट होगा, यानी पहले जो कुछ निकला है वो सब कुछ आपको कराया जाएगा। आपका बैच उसी दिन काउंट होगा जिस दिन आप आए, उसके पहले अगर 10 सेक्शन निकले तो वो भी आपको वापस कराए जाएंगे। इसका मतलब क्या हुआ, आप कभी भी जुड़ सकते हो, कोई टेंशन नहीं है कि मुझे 21 तारीख को ही पहुंचना है या मुझे 2 तारीख को ही पहुंचना है, आपको जब भी लगे, क्योंकि आप जिस दिन आएंगे उसी से स्टार्ट। तीसरी बात, मैं बीच में से भी पढ़ाती हूँ तब भी आपको समझ आता है। कैसे? मैंने चैप्टर 1 2 3 आईपीसी का नहीं पढ़ाया यूट्यूब पे, बट 4 पढ़ाया, आपको समझ में आया। मैंने एविडेंस एक्ट चैप्टर 1 से लगाकर नहीं पढ़ाया 6 तक, लेकिन जैसे मैंने 7 पढ़ाया आपको समझ में आया। तो ये चिंता फ्री हो जाइए कि मैम के पढ़ाने का वो वे है कि आप जिस दिन भी ज्वाइन करेंगे उसी दिन से आपको समझ में आ जाए। बट इन सब के लिए ये ऑनलाइन बैच है। कैसा बैच है? ऑनलाइन लाइव क्लासेस हैं, नो रिकॉर्डिंग, रिकॉर्डिंग नहीं देना। जब रोज आप पे मेहनत की जाती है तो काहे को पुराना पड़ा खाना है आपको। रोज मेहनत की जाएगी लाइव क्लासेस में, आप अटेंटिव रहोगे और रोज मेहनत करोगे। तो ये लाइव क्लासेस है, वही बच्चे ज्वाइन करें जिसके पास समय है और जो मुझे ज्वाइन करने के बाद अपने घर पर कम से कम रोज के 4 घंटे दे सकता है, वो इसको ज्वाइन करे, सफलता उन्हीं के पास होगी। ठीक है, ध्यान रखिएगा अपना, खुश रहिएगा, अपने अड़ोसी पड़ोसी का भी ध्यान रखिएगा और कोरोना से अपना और अपने परिवार वालों का बचाव कीजिएगा। अधिक जानकारी के लिए कॉल और मैसेज कर सकते हैं। आज के लिए धन्यवाद।